और राष्ट्रुपिता महात्मा गांदी के अनेक रूप हैं कहीं प्रेम का रूप, कहीं त्याग का रूप, कहीं प्रात्ना का रूप, कहीं निस्वार्त का रूप कहीं दया का रूप कहीं करूना का रूप और कहीं सहयोग का रूप आए इस एपिसोड में महात्मा गांदी के सहयोग के रूप को देखे गुजरात के अध्योगित नगर एहमदाबाद में साबरमती नदी के किनारे इस्थित इस सत्याग्रह आश्रम ने 1917 में काम करना आरम्द किया शुरुवाती दिनों में आश्रम बाजी कैन्वस के तमगों में रहते थे उस समय आश्रम का प्रमुप कारे कपड़ा बुनना था आश्रम में 1917 में चर्खा आजाने के बाद सबसे पहले बनी खादी के एक डुबले की प्रीमत सत्रह आने प्रति गज़ आई थी इसी आश्रम में निवास के समय एहमदाबाद मिल मजदूरों का आंदोलन समाथ होने के तुरंद बाद गांधी जी खेड़ा किसान सत्याग्रह में कूद पड़े नए आंदोलन कारियों की भरती जारी थी गांधी जी का स्वास्त बिगर्दने लगा डॉक्टरों ने सलाहि दि कि गांधी जी अंडा घाना शुरू करें जिसे उन्होंने मना कर दिया किन्तु कस्तूरबा के कहने पर बकरी का दूथ पीना शुरू कर दिया ब्रिटिश राज ने रॉलेट कमेटी की सिफारशें जारी की, गांधी जी ने उन्हें अवांचित वा अपमान जनब खरार किया इसी आश्रम में एक सभा का आयोजन किया गया, जिसमें बल्लब भाई पटेल, सरोजनी नाईडू, शंकरलाल बैंकर, श्रीमती अनसुया बेन आधी ने भाग लिया गांधी जी के नेत्रत्व में देश भग में 6 अपरेल 1929 को आम हर्ताल की गये प्रिटिश सरकार ने विदेशी बस्वों का उपभोग करने वालों और सरकार समर्थों को उपाधियां और पुरस्कार देने की घोशना की तब गांधी जी ने इसी आश्रम में सोदेशी अपनाव का नारा दिया 1921 में यहीं रहते हुए गांधी जी ने कहा हिंसा पश्यों का काम है आश्रम में रहते हुए ही गांधी जी के विरुद्ध यंग इंडिया पत्रिका में तीन भड़काने वाले लेख लिखने के आरोप में नाय दिश श्री आर एस ब्रूंफिल्ड की अदालत में 18 मार्च 1922 को एक मुकद्मा चलाया गया अपने जबाब में उन्होंने अपनी उम्र 53 साल बताई वा अपना पेशा, किसान और बुनकर बताते हुए अपना अपराद स्विकार किया गांधी जी को 6 साल साधारन कारावास की सजा हुई हाला कि राजनेतिक माहौल गर्म था, किन्तु बंबई में 3 फरवरी 1928 को साइमन कमेशन की आगमन से स्थिति विस्खोठक हो गई गांधी जी ने अंग्रेजों को चेताब नहीं दी, कि यदि भारत को सुतंत्र नहीं किया गया, तो हम स्वयम को आजाद भोशित करतेंगे स्थितियां तेजी से बतली और जनवरी 1930 में पून स्वराज के भोश्रा करती गे चारों तरफ उत्साह का बाधावरुन था, एहमदाबाद और आश्रम में गदविदियां तेज हो गई थी, हजारों की दादात में उत्सुप लोग उस महान शर्ण की प्रतीक्षा कर रहे थे बारह मार्चु 1930 को गांधी जी अपने 78 सहयोगियों के साथ आश्रम से डांडी के लिए रवाना हुए, ताकि इतिहास में नमक कानून को तोड़ने की घटना दर्चो ये द्रिश्य बिल्कुल वैसा ही था जैसे महात्मा गुद्ध का महा भिनिश्क्रम यात्रा शुरू करने से पहले कांधी जी ने घुशुना की कि जब तक आजादी नहीं मिलते तब तक वो आश्रम नहीं लोटेंगे कांधी जी का ये आश्रम एक ऐसा पवित्रिस मारक है जिसने हमें आजादी के सूरज के दर्शन कराए हमारा देश हमारा राष्ट्र जो है वो दर्म निरपेक्षय है लेकिन वो निती निरपेक्षय नहीं है उस बात को हम भूल गये ते इसलिए मैं मानती हूं कि दर्म का सच्चा अर्थ क्या है वो अगर हम लोगों तक पहुंचा सके और उसमें सभी दर्म के लोगों को साथ म तो हिंदू मुस्लिम सीख हिसाई जैसे हम कहते थे उस वक्त हिंदू मुस्लिम सीख हिसाई आपस में है भाई भाई तो सर्वधर्म संभाव की भावना को हमें देश में प्रसारित करनी है तो उसके लिए अगर हम सिक्षा पद्दती में पहले से ही सर्वधर्म के जो समान स तो थोड़ा बहुत फ़र्क जरूर हो सकता है। तो बापु ने स्वयोग को और अस्वयोग को नॉन कोपरेशन उसको बहुत ही मजबूत वेपन बनाया। कि किसी भी संस्ता को नीचे डारना है। अन्याय के सामने जजुकना है। कोई बदमाशी करते हैं उसको रोकना है। तो वो जो बल है उसके स्वयोग नहीं दीजे। तो नॉन कोपरेशन उस्वयोग आर दी रिजल्ड ओफ नॉन वाइलन एप्रोच। उनका जो मूग मंतर था स्वयोग। जातियों में, धर्म में, देशों में, सब में वो स्वयोग जाते थे। नैशनल यूनिटी, समझे जब से भारत में आए, और अपने रास्ट, जो उनका समझे रास्वास था उस तक, उन्होंने नैशनल यूनिटी पर सारा जोर दिया। लेकिन उनका ये भी सिधान था कि यदि ऐसा अन्याए हो, जिसको आप तरक से, रीजनिंग से, आर्गुमिंट से नहीं दूर कर सकते, तब आपको ऐसे योग करने का भी हक है। आर्थिक और सामाजिक आजदी लाने के लिए, एक आमूल परिवर्तन लाने के लिए, सबसे ज़्यादा जरूरत ऐसी नीती बने, और वो नीती ऐसी बने कि जो लोगों को अनुकुल हो, आम जनता को, आर्थिक नीती भी ऐसी बने कि जो फाइदा हो उनको, किस तरह से ज़ आमीर क्षेत्र में हो, ऐसी निती बने, और ऐसी निती बनाने के लिए लोगों को साथ रखना पड़ेगा, लोगों का सहकार सहयोग तो लेना जरूरी है. Basic quality that generates a spirit of cooperation in one person in his mind with the others, will be on the basis of the understanding that these two persons are made of the same stuff, are the children of the same God. A fellowship, understanding, compassion, desire to work together, a willingness to suffer even for the other person is the basis of cooperation. सहयोग से ही दुनिया चलती है, खुदरत का भी ये नियम है, और जहां सहयोग तूटता है, वहीं पर हिंसा होती है. तो जहां हिंसा नहीं है, एक मोटा मोटी निये में समझ लिजिए, जहां आज लोग एक दूसरों को मारकाट पे नहीं उतरे हैं, या जहां पर किसी भी प्रकार का disturbance नहीं है, चीजें उलट उलट नहीं हो रही है, वहां सहयोग के वज़े से ही हो रही है. जो इस समय के हमारे निरनायक लोग माने जा सकते हैं, या संस्थाएं, उनमें हमें संघर्ष और असाहयोग जादे दिखता है, वो भी बहुत छोटी-छोटी बातनों पर. इसलिए युवापिली से हमको बहुत उमीद करते हुए डर लगता है कि इतने चुनोती और असाहय जोग के बारे में कैसे सोचेगी, लेकिन शायद ये उसके लिए सबसे बड़ी चुनोती है, कि इसमें से वो अपने समाज का जो उसका धूरी थी, सत्व था, उस पर कैसे वापस आए और इसको समझेगे। आश्रम जीवन जैसे जैसे सम्रिद्ध होता गया, वैसे वैसे ये भजन संग्रह बढ़ता ही गया। द्रोपते के लाज राखी तुम बढ़ायोची हरी तुम हरोजन के देर। भक्त कारन रूपन रहरी धर्यो आप शरी। हरी नकश्यप मारली देर। बूड़ते जज राज राख्यों कियो बाहर नीर। दा समीरा लाल गिर धरम। दुख जहां तहां फेर। गांधी जी अक्सर कहते थे कि अगर आश्रम के सिध्धानतों के खिलाफ कोई भाव किसी भजन में आए तो उस भजन को भजनावली से निकाल दिया जाए। मसलन मृत्यू का डर दिखाने वाले भजन हमारे कोई काम के नहीं है। बैराग्य का उपदेश देने वाले स्त्री जाती की निंदा करने वाले कोई भी भजन हमारी भजनावली में काम नहीं करेंगे। जिन भजनों में भक्तिभाव नहीं है या जो भजन कृत्रिम है और कवी का सारा प्रयत्न शब्दों को सिद्ध करने का ही हो ऐसे भजन कभी भी पसंद नहीं किये जाएंगे कर दो जो, में लो है जाएंगे। झाल झाल